रागी एक ऐसा finger millet है जिसमें बहुत ही मात्रा में calcium, magnesium, phosphorus और iron होता है इसे super food के नाम से भी जाना जाता है तो hey everyone, welcome to cash kitchen आज हम बनाएंगे healthy रागी उत्पम जिसे बनाना बहुत ही असान है इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक mixing bowl में एक कप रागी फ्लो डालें अब इसमें एक चौथाई कप रवा डालें, एक चौथाई कप दही डालें लगभग आधा कप दीरे दीरे करके पानी डालें और इसे अच्छे से mix कर लें इसे ढखकर 10 मिनट के लिए साइड में रख दें अब बोल का ढखकन हटाएं इसमें आधा टी स्पून नमक 1-4 टी स्पून काली मिर्ज पाउडर डालें और अच्छे से mix कर लें अब एक चौप की आवा टमाटर जिसके बीज निकाल लें एक चौप की आवा प्याज एक ग्रेट कीवी गाजर एक टी स्पून चौप कीवी कड़ी पत्ता लें दो टेबल स्पून कटीवी धनिया पत्ती लें इन्हें एक साथ में अच्छे से mix कर लें अब एक नॉन स्टिक तवे को मीडियम से लो फ्लेम पर गरम करने रख दें अब इसमें दो बड़ी कर्ची रागी बैटर डालें और तवे पे evenly स्प्रेड कर लें इसको थोड़ा सा थिक ही रखना है अब उपर से कटीवी सब्जियां डालें और evenly स्प्रेड कर दें अब इसको उपर से इस तरह से दबा दें ताकि सब्जियां इस पर अच्छे से चिपक जाएं दो मिनद तक धक के पकाएं अब धकन हटाएं और थोड़ा सा घी या फिर बटर उपर से लग दबा दें अब इसे पलट दें हलका हलका सा सब तरफ से दबा दें ताकि ये अच्छे से पक जाए अब आपिस से दो मिनट के लिए धकन लगा दें और इसे पकने दें अब धकन हटाकर वापिस से इसे पलट लें और सबजियों को अच्छे से दबा लें लीजिये हेल्दी रागी उत्पम तयार है इसे चटनी के साथ सर्व करें आप चाहें तो बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं बच्चों को भी ये बहुत ही पसंद आएगा अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें और मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी थैंक यू